नमस्कार आप सभी को, हैप्पी वैलेंटाइंस डे। कैसे हो आप सब? मेरे हिसाब से तो वैलेंटाइंस डे रोज़ ही होना चाहिए। इनफैक्ट एक दिन जो वैलेंटाइंस डे है ना, ये डे होना ही नहीं चाहिए। ऐसा मेरा मानना है कि नो हेट डे, नो नफ़रत दिन, नो जेलसी दिन, नो गुस्सा दिन, इस तरह के दिन होने चाहिए। क्योंकि अक्सर हम क्या करते हैं, यही चीज़ें तो करते हैं। नेगेटिविटी आती है मन में, बुरा मन में सोचना, किसी के लिए बुरा बोलना या गॉसिपिंग करना, है ना, यही चीज़ें ज़्यादा होती है। तो इसकी बजाय अगर ये दिन बनाया जाए कि आज के दिन हम ये चीज़ नहीं करेंगे तो सबसे बेस्ट होगा। और वैलेंटाइन तो रोज़ ही होना चाहिए। और वैलेंटाइन का मतलब सिर्फ ये नहीं होता कि आपको गिफ्ट्स का लेन देन करना है, ज़रूरी है कि आपको बोल बोल के इजहार करना है, नहीं। आप छोटे छोटे अपने केयर दिखा के, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ लाइफ में लेके, एक हल्का सा हक दे के, थैंक यू बोल के भी आप वैलेंटाइंस डे को स्पेशल कर सकते हैं। इनफैक्ट रोज़ ही आप इस तरह से कर सकते हैं। आपके पेरेंट्स को ख़ास तौर पे, जिनको हम यूजुअली अप्रिशिएट नहीं करते, हमें पता है कि हम पेरेंट्स के बगैर रह नहीं सकते, क्या पर्सनली हम उन्हें कभी मुंह से ये जाके बोलते हैं कि I love you very much, thank you very much, आप मेरे लिए इतना करते हो? सिर्फ दो मिनट उनका हाथ होल्ड कर लिया आपने, उनको एक स्माइल दे दिया, उनको थैंक यू बोल दिया, हक कर दिया, बस उसी में उन्हें सब कुछ मिल जाता है। कितने पशु पक्षी हैं जिनको हम फीड कर सकते हैं, ये एक प्रकार का देखिए प्यार है, केयर है। तो वैलेंटाइन आप किसी के साथ भी कर सकते हैं। और प्यार करने में मुझे नहीं लगता कि ऐसे कोई पर्टिकुलर कोई एक दिन होना चाहिए, वो तो हमेशा ही होना चाहिए, चौबीस घंटे ही होना चाहिए। नहीं होना चाहिए तो जो हम जो करते हैं ना रेगुलर बेसिस पे, उस बेसिस पे दिन बनने चाहिए। जैसे कि मैंने आपको बताया, नो हेट्रेड दिन, no enemy day, no jealousy day, है ना, या मैं आज किसी को बुरे शब्द नहीं बोलूँगा, ऐसा दिन, आज मैं किसी के बारे में बुरा नहीं सोचूंगा। तो इस तरीके से जब हम करेंगे तो हमारे लिए हर दिन बहुत ही अच्छा हो जाएगा। तो चलिए अब मैं आती हूँ मेन मुद्दे पे, मेन उपाय पे। उपाय में आपको क्या करना है, बहुत ही आसान सा उपाय है और आप ये किसी के लिए भी कर सकते हैं, चाहे गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड हो, आपके बॉस है, स्टाफ है, पेरेंट्स हैं, बच्चे हैं, किसी के लिए भी, जिनके साथ भी आप अपना रिलेशन अच्छा करना चाहते हैं। लेकिन ऐसा नहीं है कि आपको आज ही ये करना है, ये वैलेंटाइन वाले दिन ऐसा नहीं है करना, आप कभी भी लाइफ टाइम में इसको कभी भी कर सकते हैं। इसका पीरियड से कोई लेना देना नहीं है, आप कभी भी कर ले, जब मर्जी आए इस उपाय को कर सकते हैं। ये बहुत ही फ्लेक्सिबिलिटी है और जैसे कि मैंने बताया आप इसको कितनी बार भी कर सकते हैं, तो ऐसी कोई परेशानी नहीं है। सिंपल सा उपाय है, बहुत ही आसान सा उपाय है जो आप कर सकते हैं। इसमें आपको क्या चाहिए, एक छोटा सा सफ़ेद रंग का रुमाल चाहिए। अब रुमाल आप क्या कर सकते हैं, रेडीमेड सफ़ेद रंग का लेके आ सकते हैं, वो कोरा होना चाहिए। या तो आप क्या कर सकते हैं, बड़ा सा कपड़ा ले ले, उसको कटवा के उसमें सिलाई लगवा दे चारों तरफ। ऐसे बहुत सारे आप कपड़े पहले से बना के रख भी सकते हैं, ठीक है। जितने लोग होंगे उतने आपको रुमाल लेने हैं। अब आपको क्या करना है, Beetroot लेना है। नॉर्मल जो Beetroot आपको बाज़ार में मिल जाता है वो आप ले लीजिए। आप छिलके के साथ या छिलके सम निकाल के जैसे भी आपको समझ में आए उसको कद्दूकस कर लीजिए, ग्रेट कर लीजिए। ग्रेट करने के बाद उसका रस आप निकाल दीजिए। अब आपको क्या करना है, मोर पंख लेना है।
या आप जो कोई भी पौधा होता है ना उसकी आप टहनी ले लीजिए और उससे पॉइंट करके उसको डिप कर करके वो Beetroot के जूस से आप नाम लिख लीजिए। आप किन का नाम लिखेंगे? सबसे पहले अपना नाम लिखेंगे और नीचे जिस व्यक्ति के साथ आप अपना रिलेशनशिप अच्छा चाहते हैं उनका नाम आप लिख लीजिए। अब जितने भी हो गए ऐसे रुमाल आप तैयार कर लीजिए। अब आपको क्या करना है, इसको फोल्ड कर देना है। फोल्ड करने के बाद आपको क्या करना है, इनिशियल हो सके तो एक बाहर थोड़ा सा लिख लीजिएगा, क्योंकि इनकेस आगे जाके आपको जब सपोज़ वो डिस्पोज ऑफ करना है, जैसे कि मैं आगे बताने वाली हूँ, तो फिर आपको पता कैसे चलेगा, फिर एक एक रुमाल आपको खोल के देखना पड़ेगा। तो कुछ भी एक मार्किंग बाहर से कर लेना, चाहे वो लाल पेन से हो चाहे वो लाल मार्कर से हो। अब आपको क्या करना है, घर में जो भी परफ्यूम अत्तर कोई भी होगी ना वो आप ले लीजिए, हल्का सा उस रुमाल के ऊपर आप अत्तर या परफ्यूम लगा दीजिए। ये फोल्ड कर देना है आपको, ठीक है, नॉर्मल जैसे भी फोल्ड मर्जी आए कर दीजिए, बस वो लिखा हुआ हिस्सा अंदर चला जाना चाहिए। उसके ऊपर अत्तर या परफ्यूम ये थोड़ी सी आप ऐसे लगा दीजिए। अब आपको क्या करना है, इस रुमाल को अपने हाथों में होल्ड करना है। हाथों में होल्ड करके आपको ये बोलना है कि मेरे रिलेशनशिप अब बहुत ज़्यादा अच्छे हो गए हैं, प्यार भरे हो गए, उसमें आपको कोई कंप्लेन नहीं करनी, कोई भी पुरानी बातों के बारे में आपको नहीं सोचना है। ये नहीं सोचना कि आप आके मेरे से माफ़ी मांगोगे, ये तो आपकी गलती थी, मैं सामने से ही, सब बातें भूल जाना। सिर्फ आपको ये इमेजिनेशन करना है कि जब आपका रिलेशनशिप अच्छा हो जाएगा तो वो किस प्रकार से होगा। तो आपको उस वक्त सिर्फ प्यार भरे रिलेशनशिप के बारे में सोचना है कि आपको क्या वो हक करेंगे, या आप उनको जाके हक करोगे, या उनसे हाथ पकड़ोगे, या उनसे मीठी मीठी बातें करोगे, या इनकेस आपको उन्होंने ब्लॉक कर दिया है तो उन्होंने ब्लॉक खोल दिया है और वो आप अचानक से आपको फ़ोन कर रहे हैं सामने से, या आप ही उनको फ़ोन कर रहे हैं तो वो आपको अच्छे से रिस्पॉन्स दे रहे हैं। मतलब कुछ भी पॉजिटिव और अच्छी बातें ही उस वक्त आपको वो इमेजिनेशन माइंड में लेके आना है कि वो चीज़ हो चुकी है। बस इस प्रकार से एनर्जाइज करके आप इसको अलमारी में कहीं पे भी छुपा के रख देंगे, रख के आप इसको भूल जाइए, ठीक है। आप इस तरीके से कहीं पे भी इसको रख दीजिए। सारे जितने भी रुमाल आपने रेडी किए, हर एक के साथ अलग-अलग इमेजिनेशन आपको करना है, अलग-अलग फीलिंग्स हर एक के लिए होती है, तो अलग-अलग चार्ज आप उसको करेंगे। भले आप लिखने का नाम एक साथ कर लें और उसके बाद आप इसको अलमारी में रख दें। फिर आपको क्या करना है, मान लो कि पंद्रह दिन, बीस दिन, एक महीना, दो महीना, जब भी आपको लगे कि रिलेशनशिप अब अच्छे हो गए, अब आपको इसकी ज़रूरत नहीं है उपाय की, अब आप लोगों में बहुत ज़्यादा अंडरस्टैंडिंग हो चुकी है, उस रुमाल को लीजिएगा, कहीं पे भी जाके मिट्टी में जाके आप इसको दबा के आ जाइए, किसी भी दिन किसी भी समय। जब भी आपको दोबारा लगे लाइफ में ज़रूरत है या कभी भी और रिलेशनशिप के लिए ज़रूरत है, दोबारा से आप इस उपाय को रिपीट कर सकते हैं। ये बहुत ही छोटा सा उपाय है, लेकिन ये बहुत अच्छे से काम करता है, ये आजमाया हुआ है, ये प्रैक्टिकल उपाय आज मैं आपको बता रही हूँ। इसको आप एक बार करके ज़रूर देखिएगा और आप मुझे कमेंट करके बहुत ही जल्दी खुशखबरी देंगे कि आपके काम होने लग गए। तो आप बिल्कुल भी निराश नहीं हो कि वैलेंटाइंस डे वाले दिन आज मैं आपको बता रही हूँ तो ये उपाय आज ही करना है, ऐसा नहीं है। आप इसको कभी भी इस उपाय को कर सकते हैं और इसका रिजल्ट आपको पॉजिटिव ही आएगा।
तो आपको बिल्कुल फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं है। और मैं वेट करूँगी बेसब्री से कि आप मुझे कमेंट करके बताएं कि अब आपके काम होने लगे, क्योंकि इससे बड़ी खुशी की बात मेरे लिए और कुछ भी नहीं हो सकती। और आप सभी को मैं दिल से बहुत ज़्यादा हैप्पी वैलेंटाइंस डे कहती हूँ, क्योंकि आप मेरे सबसे क्लोज़ हैं, आप मेरा बहुत बड़ा परिवार बन चुके हैं। आपके प्यार के बगैर ये चैनल नहीं ग्रो हो पाता। आप सभी का दिल से बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you very much. I love you, I love you, I love you very much, all of you. बहुत दिल से मैं आप लोगों को प्यार करती हूँ। भगवान करे, ईश्वर करे कि आपकी हर मनोकामना पूरी हो और कभी आपको कभी भी लाइफ में कभी कोई दिक्कत नहीं आए, बस आपके रास्ते हमेशा पार ही होते चले जाएं। ठीक है, तो चलिए तब तक आप अपना पूरा पूरा ध्यान रखिएगा। और हाँ, मेरे दूसरे दो चैनल indu ahuja और World Of Bittu को भी ज़रूर से Subscribe कीजिएगा अगर आपको वो चैनल पसंद आए तो। इस चैनल को Subscribe नहीं किया तो ज़रूर से आप Subscribe कीजिएगा। मुझे रेगुलरली आप फेसबुक, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, क्योंकि बहुत अच्छे अच्छे मैं यहाँ पे भी पोस्ट डालती रहती हूँ। तो कोशिश कर रही हूँ कि अलग-अलग छोटे-छोटे टिप्स भी आप लोगों के लिए डालूँ। तो जब तक आप फॉलो नहीं करेंगे तो आपको पता कैसे चलेगा, है ना। तो चलिए तब तक आप अपना पूरा पूरा ध्यान रखिएगा। I wish you all the best, God bless you, Hari Om.